एक कपल दुसरे कपल से एक क्रूस पर मिलता है इन ओपोजीट कपल में एक एट्रैशन बढ़ने लग जाता है जो भी कुछ यहाँ चल रहा है इसमें कुछ ना कुछ तो गड़बड है हेला फ्रेंड्स आज मैं आपको बिटर मून यह 1992 की लव, अपसेशन और रिवेंज इस सबसे भरी हुई मूवी एक्स्प्लेंशन करने वाला हूँ एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ अगर आपको एक वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस पर लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा इसे चानल को सपोर्ट मिलता है अब बिना किसी देरी के एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और एक कपल को हम क्रूज पर देख सकते हैं हस्बन का नाम नाइजल और वाइफ का नाम फियोना है इनके मैरेज को बहुत सारे साल हो चुके हैं इनके लाइफ में कुछ कमी उन्हें लग रही थी अपने मैरेज को भी कुछ सुधारने के लिए एक वैकेशन वो ले रहे है इस क्रूज में वो इंडिया ही आ रहे है नेकसिन में हम देखते हैं कि जब फियोना वाश्रूम जाती है तो वहाँ पर एक लड़की बहुत रो रही है वो हैंग और भी थी नाइजल और फियोना इस लड़की को जड़ा हेल्प करते हैं रात होने पर फियोना बहुत ही टायर्ट है नाइजल को नीन नहीं आ रहे वो इसी क्रूज पर कही हैंग आउट करेगा वो क्रूज के बार में आता है जहाँ पर वो सुबा की लड़की को देख सकता है यह हमारी और एक में चैरेक्टर है और इसका नाम है मीमी नाइजल जब फिर से मीमी को देखता है तो सप्राइस्ट है मीमी अब पुरी तरीके से ठीक है इन फैक्ट वो अपी डांस भी कर रही थी नाइजल मीमी से बात करता है पर मीमी वार्निंग में जो हुआ था इसके बारे में कोई भी बात नहीं करना चाहती है वो नाइजल को डांस के लिए पुछती है पर नाइजल इसके लिए मना करता है क्योंकि उसे अच्छे से डांस नहीं आता वो फिर Nigel को कुछ funny उसे सुनाने के लिए कहती है पर Nigel कुछ funny भी सुना नहीं पाता यहाँ पर हम देख सकते हैं कि वो Nigel को seduce करने की कोशिश कर रही थी Nigel उसे सही से बात नहीं कर पा रहा तो वहाँ से हो चली जाती है रात में Nigel टेक पर आकर मून को देख रहा था तब ही उसके पास एक आदमी आता है जो wheelchair में है यह हमारा और एक main character है इसका नाम है ऑसकर ऑसकर Nigel से कहता है कि वो बहुत ही dangerous है उससे तुम दूर रहना यहाँ पर वो मिमी के बारे में बात कर रहा था मेरा यह हाल उस नहीं किया है यहाँ कि आसकर कहता है कि वो मिमी के बारे में और भी कुछ जान ना है वो नाइजल को अपने room में लेकर आता है मिमी और आसकर husband wife है पर फिर भी एक room में वो नहीं रह रहे आसकर फिर नाइजल को उसकी story बताना स्टार्ट करता है आसकर में रहता था एक दिन वो बस से ट्रैवल कर रहा था उसी बस में उसे मीमी दिखी मीमी बहुत ही ब्यूटिफुल थी तो उसे वो बहुत पसंद आई बस में सब लोगों की टिकेट चेक किये जा रहे थे पर मीमी को अपना टिकेट नहीं मिल रहा था उसकर ने जल्दी से अबना दिकेट मीमी को ओफर कर दिया दिकेट ना होने की वज़े से उसे खुद पनिश्मेंट उठानी पड़ी उसकर को पैरिस बहुत पसंद था उसके ग्रैंड फादर रीच थे उनकी डेद के बाद उसकर को बहुत सारे पैसे मिले इसी वज़े से वो पैरिस में मूव हो चुका है वो खुद एक बड़ा राइटर बनना चाहता है पैरिस में बहुत सारे बड़े राइटर रहते थे तो वो भी यहां रहे कर कुछ अच्छा लिखना चाहता है जब उसने मीमी को देखा तो मीमी के अलावा वो कुछ भी सोच नहीं पा रहा उसे नीन नहीं आ रहे वो कुछ लिख नहीं सकता जिस बस में मीमी उसे मिली थी उस बस में हर दिन ट्रावल करता है पर मीमी उसे कहीं भी नहीं दिखती ओसकर ने उसे ढुणने का बहुत राय किया पर ढोड़नी पाया एक दिन वो दूसरी लड़की के साथ डेट पर आया हुआ था वहाँ की वेट्रेस मीमी थी डेट छोड़कर वो मीमी से बात करने लग गया मीमी भी ओसकर को पहचान लेती है ओसकर कहता है कि मैंने तुम्हें हेल्प की थी तो प्लीज मेरे साथ डेट पर आओ वो भी इसके लिए मान जाती है ये दोनों फिर डेट पर आते बहुत सारी बाते करते है मीमी को डांसर बना है पर वो ज़रा इंकम के लिए वेट्रेस भी है ये रात भर मजे करते हुए पैरिस में गुमते है इनकी डेट खतम ही नहीं होती है और सुबह आती है ओसकर मीमी से कहता है कि मैं तुम्हें हर जगा ढून रहा था क्या तुम्हें लगा था कि तुम मुझसे फिर से मिलोगी मीमी कहती है कि हाँ अपनी परस में से एक नोटबूक निकाल दिये इस नोटबूक में औसकर ने उसे जो टिकेट दिया था ये रखा हुआ है यानि कि सिर्फ औसकर को ही मीमी अच्छे लगई थी ऐसा नहीं था मीमी को भी औसकर बहुत पसंद आया था थोड़ी देर में वो औसकर के अपार्मेंट में आते है औसकर ब्रेकफास्ट बनाता है वो फायर जलाते है एक दूसरे के करीब आकर इंटिमेट हो जाते है औसकर हम से एत है कि इस वर्ल्ड में में सबसे लगई था वो मीमी इतनी ब्यूटिफुल है ये बिलिव नहीं कर सकता था उनकी डेट के बाद वो तीन दीन तक उनके अपार्मेंट में ही रहे ये फिर एक साथ ही रह रहे थे डेट पर जाते थे मज़े करते थे इनकी एक दूसरे के लिए डिजायर्स बढ़ती चली गई जब सब कुछ डेटेल में आसकर नाइजल को बता रहा था तो नाइजल इससे अंकमफरड़ेबल हो जाता है गहता है कि मुझे बता नहीं है कि मुझे तुम इतने डिटेल में इस सब क्यों बता रहे हो वो फिर यहाँ से चला जाता है अगली सुबा अपनी वाइफ फियोना को यह सब वो पताता है जब Nigel और Fiona ये लंच कर रहे थे तेवे उसके पास Oscar आता है वो उन्हें लंच के लिए जॉइन करता है उसके साथ Mimi भी थी पर Mimi Captain के साथ जाकर लंच करती है Oscar Fiona को देखकर impressed होता है गहता है तुमने बहुत सारा potential है अपनी तारिफ सुनकर Fiona शर्मा जाती है वो फिर Fiona से पुछता है तुमारे husband से मुझे बात करनी है क्या तुम उसे एक घंटे के लिए मेरे पास छोड़ सकती हो इसके बाद Fiona भी मान जाती है और फिर Oscar Nigel को अपनी स्टोरी फिर से सुनाना स्टार्ट करता है Oscar कहता है कि हम दोनों एक दूसरे से पूरी तरीके से अपसेस थे उन्हें लगता था कि हमेशा एक साथ ही रहे उन दोनों ने फिर एक दूसरे के साथ गेम्स खिलना भी स्टार्ट कर दिया अपनी फैंटेसीज को कम्पलेट करने लग गए Oscar जो भी लिखता था आदमी के साथ डांस करने लग गए इससे Oscar जेलस हो गया Oscar को रियलाइज नहीं हुआ था कि ये इतना उसे अफ्रेक करेगा वो मेमी को अकेला ही छोड़कर घर आ गया मेमी जब घर पहुँचती है तो गहती है कि तुमने ये स्टार्ट किया था Oscar कुछसा है तो उसे वो मना लेती है अब बहुत सारे दिन हो चुके है ये एक दूसरे के साथ इंटिमेट होते थे और इससे ही इनकी रिलेशनशिप आगे बढ़ती थी Oscar को फिर लगने लग गया कि इनफ नहीं है आगे वो बताने वाला था पर मीमी वहा आ गए Nigel को भी फिर से अपने रूम में जाना था जब Nigel फिर से Fiona के पास आता है तो Fiona उससे पुछती है क्या वहाँ मीमी भी थी उसे अब थोड़ा-थोड़ा शक जाने लग गया है जब Nigel अकिला था तब मीमी उससे बात करती है कहती है कि आसकर की सब बातों पर तुम बिलिव मत करना वह बहुत सारी चीज़े इमेजिन भी करता है उससे बोलती है कि तुम्हारे साथ मुझे प्राइवेट में बात करनी है उसे टाइम देखकर एक रूम में आने के लिए कहती है मीमी ने नाइजल को जहाँ आने के लिए कहा था रात में नाइजल वहाँ पहुचा बेट पर कोई सो रहा था तो उसे लगा कि वहाँ मीमी है उसने ब्लैंकेट निकाला तो वहाँ आसकर था नाइजल है देखकर डिस्टब हो गया वह से कहता है यहाँ कोई गेम्स चल रहे है यह सब क्या है आसकर कहता है कि मीमी चाहती कि तुम पूरी स्टोरी सुनो स्टोरी सुनने के बाद ही तुम्हारे चांसेज उसके साथ अच्छे होंगे नाइजल पोछता है कि तुम यह सब क्यों कर रहे हो आसकर पैरलाइस्ट है तू मीमी की नीट्स वो पूरी नहीं कर सकता वो मीमी के लिए सही आदमे ढूने के लिए उसे हेल्प करता है अचानक से नेक्स सेकंड में आसकर कहता है कि ये सब जोक था जादा वरी मत करो वो फिर जे नाइजल को अपनी स्टोरी सुनाना स्टार्ट करता है वो कहता है कि मीमी से पहले में बहुत अट्रेक्टेड था और उसकी पसनलिटी अब उसे पसंड नहीं आती जो चीजे उसे पहले अच्छी लगती थी अब वो नहीं लगती एक दिन सिटी में पबलीशर आई हुई है औसकर उससे मिलने के लिए आता है मीमी की वज़े से उस पबलीशर पर ड्रिंग गिर जाती है यह मीटिंग यही खतम होती है औसकर मीमी पर बहुत चीड़ा हुआ है वो गहता है कि मेरे बुक पबलीश होने के चांसेस पहले बहुत ही कम है मीमी बोलती है कि वो पबलीशर तुमसे सही से बात नहीं कर रही थी असकर इस पर और भी जट जाता है वहता है कि तुम्हें मुझे हेल्प करने की कोई भी जरूरत नहीं थी में लोगों के साथ कुछ भी करो तुम्हें इससे क्यों इतना फरक पड़ता है वो गुष्से-गुष्से में कहता है कि मुझे और भी कोई मिल जाएगी मिमी इस पर नाराज होकर अपने कपड़े वगरा पैक करकर वहां से जा रही थी उसे लगा कि आसकर उसे रोक लेगा पर आसकर उसे नहीं रोकता वो रोक जाती है आसकर के पास आकर कहती है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हो मुझे इस तरह से चाने मत दो मीमी बहुत ही persuasive है तो आसकर डारेकली उससे break up भी नहीं कर पा रहा ये दोनों हमेशा एक साथ ही रहते और जादा कुछ fun भी कर नहीं सकते आसकर को अब लगने लग जाता है कि उसके आसपास सब लोग मजे कर रहे हैं हमने life जी रहे है पर वो सही से जी नहीं पा रहा इन दोनों में एक बार जोर की fight भी होती है इसमें आसकर मीमी को मारता है पर मीमी फिर भी उसे छोड़ कर नहीं जाना चाहती एक बार ये दोनों date पर आई हुए थे आसकर मीमी को समझाता है चीजे कितनी भी अच्छी क्यों न हो वो कभी ना कभी end होने ही वाली है हम दोनों एक दूसरे के लिए सही नहीं है मीमी को कुछ भी समझ में नहीं आता तो आसकर कहता है कि हम दोनों में relationship खराब हो जाए इससे पहले ही हमें break up कर लेना चाहिए हमारी एक दूसरे के साथ अच्छी memories है तो इन्हें ऐसे ही रहने देना चाहिए मीमी भी समझ लेती है और वहाँ से चली जाती है आसकर अब सिंगल है तो उसे सही लगता है वो पार्टीज में जाता है मजे करता है एक दिन जब वो पार्टीज से घर पर आया तो मीमी उसके डोल स्टेप पर थी वो रो रही है गिड़ गिड़ा रही है वो कहती है कि मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती है तुम्हें जो भी लगे वो तुम करो तुम्हें अगर पार्टीज में जाना है तो पार्टीज में जाओ, किसी और के साथ तुम्हें सोना है, तो तुम वो भी कर सकते हो, पर प्लीज मुझे तुम्हारे साथ रहने दो आसकर रियलाइज करता है कि मीमी इतनी आसानी से उसे नहीं छोड़ने वाली, वो अब और एक प्लान बनाता है वो अब मीमी को इतना तंग करेगा, कि वो खुद आसकर को छोड़ कर चली जाएगी, वो अपना प्लान स्टार्ट करता है, जब वो इंडिमेट होते है, तो अलग लड़की का नाम लेता है, उससे वो कभी भी सही से पेश नहीं आता मीमी पर भी इसका इफिक्ट आना स्टार्ट होता है, वो डिप्रेस रहने लग जाती है, वो अब अपना खुद का भी खयाल नहीं रख रहे है, मीमी बहुत ट्राय करती है, ओसकर के लिए उसका फेवरेट फूड बनाती है, ओसकर इसे भी घटिया बोलता है, ओसकर उसे प अच्छा फादर बन सकता हो, मैंने लाइफ में अभी तक कोई भी बुक पब्लिश नहीं किये, मैं एक फेलियोर हूँ, और मैं अच्छा फादर नहीं बन सकता, वो मीमी को अबोर्शन के लिए कन्विस कर देता है, अबोर्शन के बाद यह हॉस्पिटल में थे, ओसकर मीमी से कहता है, कि अब हमें एक फेलिशन पर चलना चाहिए, यह मायमी जा रहे है, प्लेन में ओसकर मीमी से कहता है, कि मैं अपना लगेश रखने के लिए जा रहा हूँ, आगे जाकर पाइलट के सामने वो उसका पेट दुख रहा है, यह नाटक करता है, उसे वो नीचे उतार यह सच नहीं हो सकता, अगर यह सच होता, तो तुम्हें बहुत ही गिल्टी महसुस होता, तुम यह सब मुझे नहीं बता दे, उसे लेट हो रहा था, तो यहां से वो जा रहा है, भार आने के बाद मीमी उसे मिलती है, मीमी कहती है, कि मैं चाहती हूँ कि तुम पूरी स्टो साथ मीमी के सतंवाना बिमार जाता है ये असे बान के बात लुग ऑसकर के पास। फिर की स्टॉरी पहुत चुका है था कि मीमी मेरे लाइफ मे नहीं थिए तो मैं बहुत मज़े करने लग था अलग-अलग डेट्स पर जाता था एक दिन ऐसे वह बहुत ही ड्रंग था और उसका एक्सिलन्ट हो गया उसके पेर पर फ्रैक्चर लगा और हॉस्पिटल में था उसे मिलने के लिए फिर से मीमी आए मीमी को देखकर वो सप्राइस था वो उससे पूछता है कि तुम आप तो उसने उसे अपॉर्चुनिटी थी जब उसे ऑसकर के बारे में पता चला तो देखने के लिए वो पहुच गए ऑसकर ने मीमी के साथ इतना सब कुछ गलत किया है पर फेबी वो मीमी से सही बात ने करता मीमी वहाँ से जा रही थी पर अपना माइंड उसने चेंज कर लि अब आसकर से बदला लेने के लिए मीमी खुद उसका ख्याल रखने लग गए उसका जैसा मनाता था एक खिलोनों की तरह वो आसकर को ट्रीट करती थी इसमें एक ही जीज उसे दिन रात खिलाएगी एक ही जगा पर उसे इंशुलिन देगी जिससे उसे तगलीफ हो इसी तर लड़के के साथ आसकर खेलता है आसकर मीमी से सौरी कहता है कि मैं तुम्हें अबोर्शन करने के लिए कहा क्योंकि मुझे लगता था कि मैं फादर बनने का डिजर्विंग नहीं हूँ आसकर अब पैरलाइस्ट है तो उसे कभी भी बच्चे नहीं हो सकते है वो मीमी से कहता कि अगर तुम चाहो तो तुम्हें बच्चे हो सकते हैं मीमी कहती है कि abortion के बाद मुझे infection हो गया था वह अभी फिर से कभी pregnant नहीं होगी ऑसकर को बहुत पूरा लगता है उसे पच्टा वाता है वहता है कि मुझे तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था मीमी ऑसकर से कहत है कि हम अब एक दूसरे के साथ है जो भी है वो सही है आसकर को लगता है कि मीमी अभी भी उससे प्यार करती है आसकर को जेलस फिल कराने के लिए मीमी एक दिन एक लड़के को घर लेकर आती है उसके साथ intimate हो जाती है इन दोनों की relationship अब इसी तरह किसे बन गए मीमी आसकर के साथ कुछ भी कर सकती थी वो उसका खैल रख रही थी तो ऑसकर और कुछ बोल भी नहीं सकता एक दिन इन दोनों ने शादी कर ली ऑसकर फिर नाइजल से कहता है कि मुझे हमेशा डर लगता है कि मीमी को कोई अच्छा आदमी मिलेगा और उससे वो प्यार करने लग जाएग मुझे फिर वो शायद छोड़ देगी इसलिए ओसकर मीमी की फिजिकल लीड्स कंप्रेट करने के लिए कोई आदमी ढूंटा है वो चाहता है कि मीमी किसी की भी प्यार में ना पड़े अब नाइजल ने पूरी स्टोरी सुन ली है रात में पार्टी है जहाँ पर वो मीमी स मिलता है वो उसके साथ डांस करता है वो एक दूसरे को किस करते है पर मीमी जड़ा दूर होती है कहती है कि तुमारी वाइफ हमें देख रही है एक्च्छल में ओसकर ने फियोना के लिए एक ड्रिंक बेची थी उसके बाद वो पार्टी में फिर से वापस आ गए जैसे हम कि आसकर को लोगों के साथ गेम्स खिलना अच्छा लगता है नाईजल फिर फियोना को स्वारी कहने के लिए आता है पर फियोना उसका कुछ भी नहीं मानती फियोना फिर खुथ मीमी के साथ डांस करने लगती है ये देखकर आसकर बहुत रज़ता है राद में मीमी और फि किसी को हट कर दोगे औस कर गैता है इसके बाद मैं किसी को भी हट नहीं करूँगा वो मीमी को शूट करकर मार ढालता है अपने आपको भी एक गोली मारकर सुसाइट कर लेता है फियोना ये सब देख कर बहुत डर गई थी, नाइजल और फियोना ये दोनों अपनी गल्ती रियलाइज करते हैं, इन्होंने एक दूसरे को माफ कर दिया है, इसी तरीके से मूवी एंड हो जाती है, अगर हम इस मूवी में देखें, तो आसकर सिर्फ मीमी की बॉड़ी से पैर करता था मीमी आसकर से सही से पैर करने लग गए थी, और कभी भी उसे छोड़ना नहीं चाहती थी, आसकर ने उसे बहुत हट किया, पर फिर भी उसके साथ रुकी, इतने घटी आदमी के साथ रुकना ये उसकी गल्दी थी, जिस तरह से शुरुवात में मीमी से आसकर अपसेस्ट था मीमी भी उसे उसी तरीके से अपसेस्ट हो गए, उसे रिवेंज लेनी के लिए हमेशा उसे बान कर रखना चाहती थी, लास्ट में आसकर के लिए ये सब बहुत ही पैनफुल हो गया उसने मीमी को मार कर को सुसाइड कर ली, अगर हम नाइजल और फियोना की बात करें, तो अल्रेड़ी इनके मैरेज में प्रॉलम चल रही थी इन दोनों ने फिर कुछ गल्दिया की और अब रियराइज किया है कि ये गलत था लास्ट इंसिडेंट के बात अब शायद इनका मैरेज सही हो सकता है आज का वीडियो हम यही कतम करते है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा, मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आत रहता हूँ, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इंडूशन आइकोन दबने मत भूलेगा वीडियो से मिलेंगे और एक नहीं मूवी के साथ तब तक लिए ठैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिया है